कंस्ट्रक्शन का काम क्यों शुरू हो? This lip liner is my favourite lip liner क्यों? Everyday makeup में आईब्रोज का फिल होना बहुत Hi guys, welcome to my channel and if you are new here so hi I'm Aditi and आज हम करने वाले हैं Everyday Makeup लुक जो कि होने वाला है बहुत ही easy peasy and in just five minute वो भी मैं आपको बताऊँगी बिना फाउंडेशन के तो इस वीडियो को तो पूरा देखना बनता ही है। एंड मेकअप को शुरू करने के लिए मैं सबसे पहले यूज़ करती हूँ क्लेंजर। uh, मैं मेरा फेस हमेशा क्लीन करती हूँ before I start any kind of makeup ताकि मेरी जो स्किन है उसमें कोई भी डर्ट ना हो जो कि मेरे स्किन में एक्ने या फिर कोई भी पिंपल वगैरह ना आए। इसलिए मैं हमेशा मेक श्योर करती हूँ कि मेरा फेस एकदम क्लीन है एंड उसके बाद ही हम मेकअप को शुरू करते हैं। एंड उसके बाद सबसे फर्स्ट क्लेंजिंग एंड उसके बाद मैं लगाती हूँ टोनर क्योंकि C T M is very important whether it's a bridal makeup और ये Everyday Makeup कोई भी मेकअप है but C T M is very important क्योंकि आपकी स्किन को हाइड्रेशन चाहिए ही होता है। आपकी स्किन ऑयली है या फिर आपकी स्किन ड्राई है बट ये तीन चीज़ें आपको करनी ही होती हैं जिसमें है क्लेंजर टोनर एंड मॉइस्चराइजर। तो क्लेंजर मैंने यूज़ किया था सिंपल का, जो कि सेंसिटिव स्किन के लिए भी परफेक्ट है, ऑयली ड्राई किसी भी स्किन के लिए एकदम अच्छा है, अच्छे से क्लीन कर देता है। एंड उसके बाद जो टोनर मैं यूज़ कर रही हूँ वो है प्लम का rice water and niacinamide toner. ये भी आप यूज़ कर सकते हो। टोनर तो वैसे भी स्किन टाइप के हिसाब से नहीं आता है, टोनर टोनर होता है, आप कोई भी टोनर लगा सकते हो। उसके बाद मैं यूज़ करती हूँ ये मॉइस्चराइज़र, ये ऑयल फ्री मॉइस्चराइज़र है। वैसे तो अगर आपकी स्किन ऑयली है तो ये परफेक्ट है, बट अगर आपकी स्किन ड्राई भी है ना तो भी आप इसको लगा लो एंड इसके बाद आप एक और मॉइस्चराइज़र लेयर कर सकते हो and additional layer is very good for your skin as well. तो मैं इसको अप्लाई करती हूँ एंड ये बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करता है मेरे फेस को। एंड मेरी स्किन कॉम्बिनेशन है, ना तो ऑयली है ना ही ड्राई है। कभी टी जोन ऑयली ज़्यादा हो जाता है, कभी ड्राई दिखता है। अभी विंटर्स में मेरी जो स्किन है वो ड्राई ड्राई लगती है मुझे, तो इसीलिए मैं तो पर मैं मॉइस्चराइज़र यही लगाती हूँ चाहे कोई भी सीज़न हो। अब मैं आपको बताती हूँ, अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इस तरीके का एक फेशियल ऑयल यूज़ कर लो before you start any makeup. मैं सिर्फ यहाँ पे दो ड्रॉप ले रही हूँ एंड अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो फिर आप ज़्यादा ले सकते हो। एंड इसको भी मैं मेरे पूरे हाथ में मल लूँगी एंड इस तरीके से अप्लाई करूँगी। मैं बहुत ज़्यादा नहीं अप्लाई करूँगी क्योंकि एज I said मेरी स्किन कॉम्बिनेशन है, बट विंटर्स में ड्राई परफॉर्म करती है तो मैं हल्का सा इसको लगा रही हूँ अभी, क्योंकि हम लाइट मेकअप करेंगे तो ये प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा फेस पे नहीं होना चाहिए।
तो इस तरीके से मैंने इसको अप्लाई कर लिया है एंड इसको मैं दो मिनट के लिए छोड़ दूँगी ताकि ये मेरी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके। आफ्टर टू मिनट्स हम लगाएँगे प्राइमर एंड प्राइमर आप कोई भी लगाओ बट प्राइमर ज़रूर लगाना क्योंकि प्राइमर क्या करता है, आपके पोर्स को फिल कर देता है एंड आपके स्किन को एक स्मूथ कैनवास देता है। And let me tell you it it does not protect your skin from any makeup क्योंकि ये खुद ही केमिकल से बना हुआ था तो कैसे आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करेगा? Obviously it is not going to protect your skin but it acts as a base for your makeup and makeup को होल्ड करने के लिए भी ये हेल्प करता है। तो इसीलिए प्राइमर ज़रूरी होता है। एंड विंटर्स में अगर आपका प्राइमर ग्लोई है तो बहुत अच्छा है। अभी मैं जो प्राइमर यूज़ कर रही हूँ, ये मैं लगा रही हूँ poreless plus skin blurring primer क्योंकि मेरे को थोड़ा सा टेक्सचर यहाँ पे लगता है कि है तो इसीलिए मैं ब्लर प्राइमर यूज़ करती हूँ या फिर मैं ग्लोई प्राइमर भी यूज़ करती हूँ कभी कभी मतलब प्राइमर डिपेंड करता है कि कोई भी प्राइमर लगा लो बट लगाना चाहिए। अगर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा टेक्सचर है तो फिर आप सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर यूज़ करिए। मेकअप शुरू करने के लिए सबसे पहले मैं जो करती हूँ वो है कलर करेक्टिंग, क्योंकि मेरे को डार्क सर्कल्स हैं एंड इनका कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं है। मेरे डार्क सर्कल्स नहीं जा रहे हैं एंड ये हमेशा ही रहते हैं, तो मेरे को हमेशा ही ऑरेंज लगाना पड़ता है। एंड मैं इसको मेरी फिंगर की हेल्प से ही ब्लेंड करना पसंद करती हूँ, तो क्या, क्योंकि फिंगर से ना जो कवरेज है वो सबसे ज़्यादा आती है, तो इसलिए मैं इसको मेरी फिंगर से ही ब्लेंड करूँगी। एंड इस तरीके से मैं इसको अपने माउथ के अराउंड पे लगाऊँगी एंड अपने अंडर आई पे लगाऊँगी। एंड मैं बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं लगाती हूँ, एज you can see थोड़ा थोड़ा प्रोडक्ट लगा के इसको ब्लेंड कर देती हूँ। आसानी से ये ब्लेंड हो जाता है। आपके पास एक इस तरीके का पैलेट ज़रूर होना चाहिए, चाहे वो सस्ता हो या महंगा हो, आपके बजट के हिसाब से, बट ये होना ज़रूर चाहिए ताकि आप अच्छे से जो अपना कलर करेक्शन है वो कर सको। क्योंकि अगर आप बोलते हो ना मेरा मेकअप ग्रे हो गया या मेरा जो फाउंडेशन है वो अच्छा नहीं दिख रहा है, वो इसलिए हो जाता है क्योंकि आपने कलर करेक्ट नहीं किया होता है एंड आपको तो सही तरीका भी नहीं पता होता है। तो आपको इस तरीके से कलर करेक्टर है वो लगाना होता है। एंड जहाँ पे भी आपको पिंपल है वहाँ पे आप ग्रीन कलर लगाओ, क्योंकि ग्रीन रेडनेस को कैंसिल करता है। तो अभी मेरे को यहाँ पे दो पिंपल हैं, एक पिंपल मार्क है मतलब थोड़ा सा रेडी है वो भी, एंड एक पिंपल ही है। तो इस तरीके से मैंने ग्रीन लगाया एंड यहाँ पे भी मैं हल्का सा ग्रीन लगाऊंगी। एंड अब हमारी स्किन एकदम रेडी है आगे बढ़ने के लिए। तो अभी क्या करूँगी, जो डार्क डार्क वाला था ना मेरा ऑरेंज, उसके ऊपर मैं एक और डार्कर शेड लगाऊंगी। एंड डोंट वरी, ये आपके स्किन में पीक नहीं करेगा क्योंकि हम इसको अच्छे से छुपा देंगे, इसीलिए आप इसको लगा सकते हैं इस तरीके से। एंड इसको दो मिनट सेट होने दो अपने स्किन में ताकि अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके, मतलब ये थोड़ा सा बैठ जाए। एंड इसके बाद आप अपना जो कंसीलर है या फाउंडेशन है वो लगाओ। फाउंडेशन आपको फुल कवरेज लगाना पड़ेगा अगर आप इसके ऊपर लगाओगे, अदरवाइज अगर आप लाइट कवरेज लगाओगे तो वो दिखेगा, ऑब्वियसली वो दिखेगा ही, क्योंकि हमने इतना ज़्यादा जो कलर करेक्ट किया है वो अगर हम कवरेज से हाइड नहीं करेंगे तो वो दिखेगा। अगर आप चाहो तो फाउंडेशन यूज़ नहीं करना चाहते हो तो आपके पैलेट में ये दो शेड ज़रूर होंगे, इसको येलो एंड ये वाला लाइट पीच कलर। तो आप क्या कर सकते हो, आप अपने कलर करेक्टर के ऊपर इसको लगा सकते हो। It will hide your dark, जो भी आपने डार्कनेस लगाई है <laughs> डार्कनेस को हाइड करने के लिए डार्कनेस लगाई है तो उसके ऊपर आप ये लगा सकते हो। It will also hide. And हल्का सा इसमें हम येलो मिक्स करेंगे क्योंकि ये पीच थोड़ा ज़्यादा है। एंड इसमें येलो को मिक्स किया इस तरीके से। ब्लेंड करने के लिए अब मैं ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करूँगी क्योंकि स्पॉन्ज है वो एकदम ही डैम्प है एंड मैंने इसको पूरा इसका एक्सेस वाटर स्क्वीज कर दिया है। अब इसकी मदद से मैं ब्लेंड करूँगी एंड ब्लेंड आपको बहुत ही हल्के हाथ से करना है, एकदम ही बहुत ज़ोर ज़ोर से प्रेस नहीं करना है। एंड मेरे को थोड़ा सा टाइम हो गया, आप पहले से करके रखना ना, अदरवाइज मेरी तरह होगा कि आप भूल जाओगे एंड बाद में आपका जो प्रोडक्ट है वो थोड़ा ज़्यादा ड्राई हो जाएगा। वैसे तो डैम्प है तो ब्लेंड इजीली कर देता है, बट स्टिल जो प्रोडक्ट ड्राई हो चुका है ना फिर वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है ब्लेंड करना, आप देख सकते हो। एंड पार्टी मेकअप हो, अगर आप कलर करेक्ट कर रहे हो तो फिर कंसीलर जो है वो लगाना ही पड़ जाता है। एंड थोड़ा लगाओ बट लगाओ ज़रूर, क्योंकि अदरवाइज आप चाहते हो कि आपका फेस लगे कि मैंने मेकअप नहीं लगाया है, नो makeup makeup लगे, बट वो लगता ऐसा है कि आपने बहुत ज़्यादा मेकअप लगाया है, जबकि आपने लगाया थोड़ा ही होता है, क्योंकि आप सही तरीके से नहीं करते हो एंड फिर वो पीक करता है। तो अगर आप चाहते हो कि वो पीक ना करे, मेरे हेयर में भी लग गया, तो आपको इस तरीके से ही उसको अप्लाई करना पड़ेगा। एंड वैसे अभी मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ इसलिए ज़्यादा टाइम लग रहा है मुझे, अदरवाइज़ मैं पाँच मिनट में ये मेकअप कर लेती हूँ। एंड ये पाँच मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि जल्दी से हमने कलर करेक्ट करा, जल्दी से हमने उसके ऊपर ये जो एडिशनल स्टेप मैंने करी थी वो स्किप करके सीधा कंसीलर लगा दिया एंड उसको ब्लेंड कर दिया। अभी आप देख सकते हो कि पूरे फेस पे कंसीलर अप्लाई हो चुका है, सिर्फ कुछ डॉट्स बनाकर ही पूरे फेस पे कंसीलर स्प्रेड हो गया है। एंड अब मेरा जो फेस है वो बिल्कुल भी आपको नहीं लगेगा कि मैंने फाउंडेशन लगाया है क्योंकि फाउंडेशन के बिना ही ये देखो कितना प्यारा सा ग्लो आ रहा है, साथ में कवरेज मिल रही है एंड डार्क सर्कल्स भी हाइड हो चुके हैं। एंड अब ये डार्क सर्कल ना तो ग्रे पड़ेंगे, ना ही पीक करेंगे, ना ही कुछ होगा, क्योंकि हमने जो पूरा बेस है उसमें कलर करेक्ट कर रखा है, यहाँ पे ग्रीन लगा रखा है, यहाँ पे ऑरेंज लगा रखा है, तो ये एकदम ही परफेक्ट है। एंड जो भी प्रोडक्ट आपके स्पॉन्ज में बचा है उसको आप अप्लाई कर दो अपनी अपर आईलिड पे। एंड इस तरीके से आप अच्छे से ब्लेंडिंग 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 कर लो। एंड अगर आपको अफोर्डेबल ब्लश चाहिए तो दिस इज़ द बेस्ट, मतलब इनसाइट का ये जो ब्लश है ना, ये पॉट ब्लश एकदम बेस्ट है। <laughs> ये पॉट बाहर ही निकल के आ गया। एंड इसको मैं अप्लाई करूँगी इस तरीके से, सबसे पीछे से शुरू करना क्योंकि वहाँ पे सबसे ज़्यादा कवरेज चाहिए हमको एंड यहाँ पे थोड़ी कम चाहिए ताकि अच्छा दिखे। एंड इस तरीके से ही मैं लगाती हूँ। एंड इसको ब्लेंड मैं ब्यूटी ब्लेंडर से ही करती हूँ। जहाँ प्रोडक्ट लगाया है सिर्फ वहीं पे ब्यूटी ब्लेंडर को डैब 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 करना है, ना कि पूरे फेस तक ले आना है। इसीलिए ध्यान रखें कि जहाँ भी लगाया है सिर्फ वहीं पे ब्लेंड करना है। एंड ये ब्लश एकदम ही इंस्टेंट ग्लो दे देता है मेरे फेस को। एंड साथ के साथ में आप देख सकते हो कितने प्यार से ब्लेंड हो गया। अभी मैं आप देख सकते हो ब्लश मैंने लगा लिया है। ब्लश लगाने के बाद मैं अपनी करूँगी आईब्राउज को फिल, क्योंकि Everyday Makeup में आईब्राउज का फिल होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके फीचर्स जो हैं जैसे कि आपकी आईब्राउज, आपके लिप्स एंड आपके अपर लिप्स अगर बने हुए हैं, मतलब कि अगर आपके अपर लिप्स पर हेयर नहीं है तो आपके अगर फीचर्स जो हैं वो एनहेंस रहते हैं तो Everyday Makeup बहुत ही अच्छा हो जाता है कम प्रोडक्ट के साथ। तो आप इस तरीके से अपना Everyday Makeup कर सकते हो जैसा कि मैं कर रही हूँ। एंड आप देख सकते हो कि आईब्रोज फिल होने के इमीडिएटली बाद मेरा फेस एकदम ही डिफरेंट लगने लगा। आप मतलब you can see the difference कि एकदम ही अलग दिखने लग गया। एंड हल्का सा मैं इनको ब्रश करूँगी। एंड मैं तो आईब्रोज बनवाती ही नहीं हूँ। अगर आप आईब्रोज बनवाते हो तो आपकी आईब्रोज का शेप वैसे भी अच्छा होगा, तो आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ेगा। अगर आपकी आईब्रोज गंजी है मेरी तरह, मेरी तरह नहीं, मतलब अगर आपकी आईब्रोज में कम हेयर है तो फिर आपको आईब्रोज को शेप देने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। एंड अब बारी है कि हम लगाएंगे कॉम्पैक्ट पाउडर या फिर लूज पाउडर। विंटर्स में मोस्टली, मतलब मोस्टली मैं कॉम्पैक्ट पाउडर ही लगाती हूँ, लूज पाउडर नहीं लगाती हूँ। लूज पाउडर मेरे फेस को एकदम ही मैट बना देता है and I don't like that. And इसीलिए मैं यूज़ करती हूँ कॉम्पैक्ट पाउडर ताकि मेरा जो फेस है वो एकदम ही मैट ना लगे एंड थोड़ा सा जो शाइन है वो मेरे फेस पे बना रहे। एंड अगर मैं मिरर में देख रही हूँ ना अभी, मेरे डार्क सर्कल्स बहुत मेरे डार्क सर्कल पूरी तरीके से बहुत अच्छे से हाइड हो चुके हैं, जो एवरीडे के लिए मेरे को चाहिए, एकदम बेस्ट हाइड मतलब बेस्ट हाइड हुए हैं। इस टेक्निक से आपके डार्क सर्कल्स भी हाइड अच्छे से हो जाएँगे। बस आपको अच्छे से प्रोडक्ट को अप्लाई करना आना चाहिए एंड आपका हाथ जमा हुआ होना चाहिए मेकअप में। आपका हाथ मेकअप में तभी जम सकता है जब आप अपना मेकअप का प्रैक्टिस करते रहोगे। ये वीडियो लंबी ज़रूर हो सकती है क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बात कर रही हूँ, बट ये वीडियो हेल्पफुल ज़रूर रहेगी आपके लिए। एंड अगर आप पूरा वीडियो देखोगे तो आपको समझ आएगा कि मेकअप में टाइम तो लगता है। ऑब्वियसली अगर आप मेकअप कर रहे हो तो टाइम क्यों नहीं लगेगा, आप ये बताओ। This lip liner is my favourite lip liner क्योंकि ये लिप लाइन इतना अच्छा करता है एंड इतना स्मूथ बटर की तरह है एंड ये परफेक्ट शेड है आपके लिए अगर आपकी स्किन टोन मेरी तरह है, अगर आपकी स्किन डार्क है, लाइट है या मीडियम है, इंडियन स्किन टोन पे ये लिप लाइनर बहुत प्यारा लगता है। इसके साथ मैं जो लेयर करती हूँ ना, वो मैं हमेशा इस लिपस्टिक को करती हूँ। This is from Praush and ये इनका हाई टी है एंड ये ये डार्क स्किन टोन को वॉश ऑफ करता है। ये लिप शेड मेरी फ्रेंड ने यूज़ किया था एंड उसको ये वॉश ऑफ कर रहा था, इसलिए मैं बता रही हूँ। बट अगर आप इसको इस लिप लाइनर के साथ लेयर करते हो या कोई भी ब्राउन डार्क लिप लाइनर के साथ लेयर करते हो तो ये आपको वॉश ऑफ नहीं करेगा। मीडियम एंड लाइट के लिए ये वॉश ऑफ नहीं करता है, बट डार्क के लिए करता है। एंड अभी आप देख सकते हो कितना प्यारा प्यारा लग रहा है। इसके बाद अभी हम करेंगे आई मेकअप। आई मेकअप के लिए I mostly use this palette. Everyday है। मैं क्या करती हूँ, अपनी फिंगर उठाई, कंस्ट्रक्शन का काम क्यों शुरू हो गया, अपनी फिंगर उठाई एंड इससे मैं सिर्फ अपने जो आईलिड है ना उसके ऊपर इस तरीके से अप्लाई करती हूँ। ये ऊपर क्यों लग गया, एंड पूरे आई को कवर नहीं करती हूँ, सिर्फ मतलब जहाँ पे आप काजल लगाते हो, आईलाइनर लगाते हो ना, सिर्फ वहाँ पर मैं इस आई शेडो को लगाती हूँ क्योंकि ये इजी होता है। मतलब अगर मैं आईलाइनर से ये काम करती हूँ ना तो पहले मैं उसको लगाऊँ फिर मैं उसको ब्लेंड करूँ, उससे अच्छा मैं इस तरीके से फिंगर की हेल्प से इसको कर देती हूँ ताकि जो टाइम है वो बच जाए एंड हमारा काम भी हो जाए। एंड आई शेडो है तो वैसे भी ये हटता तो है नहीं आईज से, तो इस तरीके से मैं अप्लाई करती हूँ। एंड ये ब्राउन मेरे ब्राउन आई के साथ बहुत प्यारा <laughs> लगता है। Same goes for the lower mascara. And mascara भी बहुत ज़रूरी है, काजल वाजल तो रहने ही दो।
मस्कारा लगा लो, बढ़िया एकदम मस्त आपकी आई ओपन अप लगेगी। अभी मैं पाउडर ब्लश इसको लेयर करूँगी, क्योंकि मैंने यहाँ पे बिल्कुल भी पाउडर अप्लाई नहीं किया है, कॉम्पैक्ट पाउडर नहीं लगाया था, ताकि मैं पाउडर ब्लश से लेयर कर सकूँ एंड मेरा जो ब्लश है वो ज़्यादा अच्छे से दिख सके। अभी हमारा डूई मिस्ट बाकी है। विंटर्स में dewy mist is very important ताकि आपके जो फेस से ग्लो छिन चुका है, मतलब कि जो आपने फाउंडेशन या मतलब कंसीलर लगाया, फाउंडेशन तो नहीं लगाया ऑब्वियसली, आपने जो भी प्रोडक्ट लगाए हैं, कॉम्पैक्ट वगैरह लगाया है, तो हमारा ग्लो जो जा चुका है वो वापस आना चाहिए इससे। इसको कब स्प्रे करना है? जब मस्कारा ड्राई हो चुका हो या फिर मस्कारा लगाने के पहले इसको लगा लेना। अगर मस्कारा लगा के तुरंत ये लगा दोगे, आपका यहाँ वहाँ सब जगह मस्कारा मस्कारा काला कूला हो जाएगा एंड आपका जो मेकअप है वो ख़राब हो जाएगा। मेरे साथ हो चुका है, इसीलिए मैं एक्सपीरियंस के साथ आपको बता रही हूँ कि मेरे साथ ऐसा हुआ था एंड आपके साथ ना हो, इसीलिए अभी मैं देखती हूँ मस्कारा सूख चुका है तभी हम इसको स्प्रे करेंगे। एंड इसको ज़्यादा स्प्रे नहीं करती हूँ मैं, क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा डुई डुई हो जाता है। आप स्प्रे कर लेना। एक पंप वेस्ट हो गया, बाहर छिड़क गया था, वैसे ही तो इतना महंगा है, ऊपर से वेस्ट हो गया। अभी मेरा मेकअप हो चुका है। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। हेयर मैं कुछ करने वाली हूँ नहीं, क्योंकि मैं अपने हेयर्स को इस तरीके से टाई करूँगी एंड मैं चली जाऊँगी, दैट्स इट. इसके अलावा मैं हेयर्स में कुछ भी नहीं करूँगी एंड वहाँ जाके मेरे को तो अपने बाल ऐसे खोल लेने होते हैं, तो बस ऐसे ही घूमना है मेरे को। तो we are done with our makeup. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है then like, subscribe and bye.